हेलो वेल्कम टू माई चैनल किरतना कीचन डायरी प्लीज लाइफ शेर और सब्सक्राइब करें तो आज हम ब्रोकोली अल्मंड सूप बनाएंगे जो बहुत ही टेस्टी बनता है और हेल्थी है तो इसे यह विटामिन बीट वैल से बरपूर है बहुत ही हेल्थी है इसमें ब पर लिखा है तो आप यह जरूर देख लीजीगा और उसमें अभी बटर हमने एक स्पून भर के रख दिया तवी में गरम करने के लिए और उसके अंदर हम जीरा डालेंगे ब्रोकोली को एक तम अच्छे सी साफ करके पानी से वाश करके रख देना चोटा टुकडा करना है या बढ़ा रखना है आपकी मर्जी और बटर में गरम होके आए जीरा डालके ओलियन को चोप करके रख दिया इसे तोड़ा सोते कर लेंगे और गार्लिक भी आप दो तिन चोटे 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 चोप करके डाल सकते हैं चोटे टुकडों में इस दम हलके तो मतलब वो अच ब्रोकोली बोगती हेल्टी चीज है और जो लोग नहीं खाते हो खानती है इसको सलाट के रूप में भी खा सकते है आजम शूप बनाया है तो शूप के तरह साओ करेंगे और प्लीज आप दोस्तों जो भी कॉमेंट है मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरू लिखतेगा आपक इसको मेरी नहीं नहीं रेसिपी मिलती रहेगी अभी ये ब्रोकोली तोड़ी देर हो चाहेगी ना तब तक उसे ना भी एक काली मिर्च और सॉल्ट पी डाल गया पिंक सॉल का उप्योग करती हूं है आप जो सॉल्ट डालना चाहते है डाल सकते हैं वाइट सॉल्ट पी अभी भी डाल सकते हैं थोड़ी देर पकने के बाद इसको हम एक ग्लास पानी बरके डाल देंगे तो इसे थोड़ा सा बोल्ड हो जाएगा लो हो गया पांच मिनिट में हो जाता है और थोड़ा चमत से देख लेना वो पक गया है कि नहीं पक जाता है उसके बाद उसको थोड़ा ठंडा करके क्रश कर लिजे और एक थोड़ा बोल्ड दे दिजे थोड़ा उबल जाने के बाद ये रेडी है बिल्कुल और बादाम को हमें चॉप करके डाल देना है आपको ग्राइंडिंग में डालना है तो भी डाल सकते हैं उपर डेकोरेशन में भी डालना है तो डाल सकते हैं और एक स्पून क्रीम से सजा के रख दिजे बहुत ही टेश्टी लगता है ओके बाई बाई सी यू इन नेक्स्ट वीडियो सब्सक्राइब करें